मैंने क्या बताया, 0 is a rational number, तो इस concept को समझते हैं, मान लोग कोई भी अगर number अकेला होता है, कोई भी number, मान लोग की 2, ये अकेला बन्दा है, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं कि 2 by 1, कोई भी number है 3, इसको लिख सकते हैं 3 by 1, that means 3 by 1 means 3 तो है, 1 से अगर 3 को divide करोगे, तो 3 ये 1, 1000 by 1 हो सकता है, तो अगर ये numerator में क्या बैट रहा है, integers ना, minus भी put कर दोगे ना, सब के आगे, तब भी नीचे हम लोग 1 लिख सकते हैं, तब भी नीचे हम लोग 1 लिख सकते हैं, तो यहां पे भी ये भी लिख सकते हैं, कि 0 by 1, और मैंने कुछ देर पहले बताया, कि नीच ये 0 हो नहीं सकता, लेकिन numerator में तो 0 हो सकता है, तो 0 by 1 is 0 होगा, क्यों नहीं होगा, माइनस 2 by 1 अगर माइनस 2 है, 2 by 1 अगर 2 है, 3 by 1 अगर 3 है, 1000 by 1 अगर 1000 है, तो फिर 0 by 1, 0Q नहीं हो सकता, जरूर हो सकता है, तो इसलिए 0, अकेला 0, ये एक rational number हो सकता है, मतलब rational number होता है, समझ में आया की नहीं, लेकिन एक बात याद रखना कि दिनोमेंटर में 0 हो नहीं सकता, दिनोमेंटर में 0 नहीं हो सकता, समझ में आया की नहीं.